करते हैं इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग ड्यूस का जो गोवा की सियासत से जुड़ी हुई है गोवा में अमित पालेकर होंगे आपका चहरा सुत्रों के अवाले से खबर आ रही है कि गोवा में अमित पालेकर मुख्य मंत्री का चहरा होंगे CM केजरिवाल अमित पालेकर के नाम का एलान प्रेस कॉन्फरेंस में उचारी रूप से कर सकते हैं अब ते कुछी वक्त के बाद प्रेस कॉन्फरेंस करने वाले हैं अर्विन केजरिवाल दिली के मुख्यमंतरी तो इस वक्त की बड़ी खबर गोवा की सियासत से जुड़ी हुई है गोवा में अमित पालेकर आम अदमी पार्टी का मुख्यमंतरी चहरा होंगे जिनके चेहरे पर आम आदमी पार्टी चुनावी मैदान में उतरने जा रही है CM कैंडिडेट की रेस में कई नाम थे लेकिन अमित पालेकर इस वक्त उस रेस में सबसे आगे चल रहे हैं आज अर्विन के जरिवाग गोवा के दोरे पर हैं और बाकाइदा प्रेस कॉन्फरेंस कर अमित पालेकर के नाम का ऐलान कर सकते हैं इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग यूज़ आपको बता रहे हैं गोवा में अमित पालेकर आम आदमी पार्टी के मुख्यमंत्री के चेहरे होंगे सुतरों के हवाले से यह ख़बर हम आपको बता रहे हैं और सियम कैंडिडेट में कई सारे नाम थे लेकिन अमित पालेकर उनमें सबसे आगे चल रहे हैं आज मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री के जैजरिवाल उनके नाम का इलान कर सकते हैं और अमित पालेकर आपको बता देख समाजिक कारे करता है समाज के विकास के लिए लोगों के मदद के लिए हमेशा काम करते रहे हैं और इस वक्त की बड़ी ब्रेकिंग निउस यही है कि गोवा के चुनाव में आमाद्मी पार्टी का मुख्यमंत्री का चेहरा अमित पालेकर हो सकते हैं सीम कैडिडेट की रेस में सबसे आगे चल रहे हैं कुछी वक्त में आमाद्मी पार्टी प्रेस कांफरेंस करकर और चारी क्रूप से उनके नाम का एलान कर सकती है और इससे पहले और भी कई नाम आ रहे थे लेकिन अब तस्वीर साफ होती दिखाई दे रही है गोवा में अमित पालेकर के चहरे पर आमाद्मी पार्टी इस बार चुनाव लड़ने जा रही है अमित पालेकर आमाद्मी पार्टी के मुख्य मंत्री कैंडिडेट हो सकते हैं सूत्रों के हवाले से ये बड़ी खबर हम आपको बता रहे हैं और आज अर्विन केजरिवाल गोवा के दौरे पर हैं कुछी वक्त में प्रेस कॉंफरेंस करने वाले हैं और उस प्रेस कॉंफरेंस में आपचारी क्रूप से इस बात का एलान हो सकता है कि अमित पालेकर गोवा में आम आदमी पार्टी के लिए चेहरे हो सकते हैं चौचित वकील है, सामाजी कारे करता है